सौ करोड़ का आंकड़ा तो अजय देवगन की मूवी Drishyam 2 ने आसानी से पार कर लिया है, लेकिन इसके आगे की राह फिल्म के लिए आसान नहीं रहने वाली है, क्योंकि 25 नवंबर को सिनेमा घरों में वरुण धवन और कृति सेनन की मूवी भेड़िया भी रिलीज हुई है। ऐसे में दोनों फिल्मों के बीच क्लैश होना तो लाजमी है। Bollywood के सिंघम अजय देवगन का Box Office पर डंका बज ही रहा है। अजय देवगन ने साबित कर दिया है कि वो 100 करोड़ के क्लब के मास्टर है। उनकी हालिया रिलीज फिल्म Drishyam 2 ने महज सात दिनों के अंदर 100 करोड़ का आंकड़ा पार कर लिया है। Drishyam 2 की नॉन स्टॉप कमाई की रफ्तार कम होती हुई नजर आ ही नहीं रही है। जिसकी उम्मीद थी वही हुआ। अजय देवगन की मूवी ने पहले हफ्ते में 100 करोड़ के क्लब में एंट्री पा ही ली है। रिलीज के पहले दिन से अजय देवगन की फिल्म ताबड़तोड़ कमाई कर रही है। इस फिल्म ने शुक्रवार को 15.38 करोड़ रुपए, शनिवार को 21.59 करोड़, रविवार को 27.17 करोड़, सोमवार को 11.87 करोड़, मंगलवार को 10.48 करोड़, वही फिल्म ने बुधवार को 9.55 करोड़ रुपए कमाए हैं। शुरुआती रुझानों के मुताबिक Drishyam 2 ने गुरुवार को 8.70 करोड़ रुपए की कमाई कर ली है। सात दिनों का कुल कलेक्शन इंडिया में 104.74 करोड़ रुपए हो गया है। Drishyam 2 इस साल यानी कि 2022 सेंचुरी मारने वाली पांचवी हिंदी फिल्म बन चुकी है। इतना ही नहीं बल्कि Drishyam 2 अजय देवगन के करियर की 100 करोड़ में शामिल होने वाली तेरहवीं मूवी बन चुकी है। अजय देवगन की मूवी ने इस साल की सुपरहिट फिल्म भूल भुलैया 2 को भी कर दिया है पछाड़। कार्तिक आर्यन की मूवी ने पहले दिन 92.05 करोड़ रुपए कमाए थे। वहीं Drishyam 2 ने पहले हफ्ते में 100 करोड़ रुपए पार कर लिए हैं। भूल भुलैया 2 की लाइफ टाइम कलेक्शन 185.92 करोड़ रुपए को भी क्या Drishyam 2 पछाड़ पाएगी? आने वाले दिनों में इसका भी जवाब मिलने वाला है। 100 करोड़ का आंकड़ा तो Drishyam 2 ने आसानी से कर लिया है पार, लेकिन इसके आगे की राह फिल्म के लिए आसान नहीं रहने वाली है, क्योंकि 25 दिसंबर को सिनेमा घर में वरुण धवन और कृति सेनन की मूवी भेड़िया भी रिलीज हुई है। ऐसे में दोनों फिल्मों के बीच क्लैश होना लाजमी है। दोनों मूवीज में कौन किस पर भारी पड़ेगा ये तो आने वाले दिनों में मालूम हो पड़ पाएगा। अभिषेक पाठक के निर्देशन में बनी फिल्म Drishyam 2 की धुआंधार कमाई के लिए Bollywood के किसी वरदान से कम नहीं है। फिल्म में अजय देवगन के साथ तब्बू, श्रेया सरन, अक्षय खन्ना, इशिता दत्ता अहम रोल में नजर आए हैं। वेल इस फिल्म को क्रिटिक्स के साथ साथ फैंस ने भी काफी अच्छा रिस्पांस दिया है। इस फिल्म में अजय देवगन की एक्टिंग ने तो हर किसी का दिल ही जीत लिया है। वहीं इस फिल्म में तब्बू के किरदार ने, श्रेया सरन की एक्टिंग ने, अक्षय खन्ना की एक्टिंग ने, इशिता दत्ता की भी एक्टिंग ने हर किसी का दिल जीता है। इस फिल्म को दर्शकों द्वारा काफी अच्छा रिस्पांस मिला है। जिसने किसी ने भी इस फिल्म को देख लिया है वो इसकी तारीफ करते हुए ही नहीं थक रहा है। अब ऐसे में देखना काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है कि आने वाले दिनों में अजय देवगन, श्रेया सरन की फिल्म Drishyam 2 क्या कमाई करती है। वेल दोस्तों, इसको लेकर क्या है आपकी राय? आपको क्या लगता है कि Drishyam 2 कितनी कमाई करती है? कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।